इटली के उत्री इलाके में मौझूद विगानेला गाउं चारों तरफ से पहाडों और घाटियों से घिरा हुआ है जब भी ठंड आती है तो यहाँ पर सूरे की किरने नहीं आ पाती जिस कारण करीब 3 महीने नवंबर से लेकर फरवरी तक अंधेरा ही रहता है इस जोरान गाउं में सूरज की किरने नहीं पहुंचने पर लोगों को कई बिमारियों से गुजरना पड़ता था सूरज की किरनों की कमी के कारण गाउं के लोगों को नेगेटिव इंपेक्ट अनिद्रा, मूर खराब रहना, एनरजी लेवल कम होना, क्राइम रेट बढ़ना जैसी समस्याओं से जूजना पड़ता था इस बारे में एक डॉक्टर ने टिक टॉक पर एक वीडियो शेर करके बताया है कि कैसे एक गाउं बिना सूरज की रोशनी से तमाम समस्याओं से जूजता था इससे बचने के लिए गाउं के लोगों ने खुद का ही सूरज बना डाला विगानेला गाउं ने साल 2006 में एक लाख यूरो यानि माने लगबक 87 लाख की लागत से 8 मिटर लंबा और 5 मिटर चोड़ा ठोस स्टील शीट का निर्मान किया ऐसा करने के बाद सूरज की रोशनी सीधे स्टील शीट पर पहुंचती है जो गाउं में अच्छी रोशनी प्रदान करती है इस एक आइडिया से गाउं के लोगों को बड़ी सफलता मिली जिसमें डॉक्टर करें ने बताया कि कैसे इस गाउं को अब एक दिन में 6 गंटे रोशनी मिलती है जिससे लोगों को सोशलाइज होने में मदद मिली 2008 में विगनेला के मेयर पियर फ्रेंको मिडाली ने कहा था कि इस पॉजट के पीछे के आइडिया का विग्यानिक अधार नहीं बल्कि एक मानव है मिडाली ने कहा था कि ये आइडिया लोगों को सर्दियों में सोशलाइज ना हो पाने के बाद आया जब शायर ठंड और अंधेरे के कारण बंद हो जाता था आपको ये तित्थ जानकर कैसा लगा हमें कमेंट बोक्स में बताईएगा वीडियो चले के तो लाइक करें शेर करें और ऐसे मरज़ा तथ्थों के लिए अभी बना चैनल सब्सक्राइब करें धन्यावाद